दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल JAIGAON MIRRORS में स्वागत है। कहते हैं जिसका कोई नहीं होता उसका ऊपर वाला होता है, और आज ये हकीकत होता नज़र आया। एक बच्चा जो कि अपने पिता से बिछड़ गया था, कुछ हालात ऐसा हो गया था कि करीबन दो महीना से अपने परिवार से अलग था, अपने पिता से अलग था। आज वो एक बार फिर से अपने पिता के साथ मिल चुका है और आज हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है। बेटा, क्या नाम है आपका?
सूरज परमार।
अच्छा बेटा, आप यहाँ पे कैसे करके आए?
मेरे बाबा के साथ आए थे हम। तो मेरे बाबा के साथ आया। जब पहले दिन में आया, पहले दिन के मेरे को गायब कर दिया। फिर मेरे बाबा को मेरे को मेरे बाबा का रोड पे रखड़ता कर दिया। जब मेरे बाबा को रखड़का रखड़ता कर दिया तो मेरे बाबा ने केस ठोक दिया। केस किया तो पुलिस वाले ने मुझे ढूंढ के निकाला। पुलिस वाले ने ढूंढ के निकाला, मुझे पुलिस थाने में ले गए। थाने के ले जाने के बाद मुझे होम में डाला, इसीलिए ऐसा हुआ।
कितना दिन तक आप होम में थे वहाँ पे?
तीस दिन और आठ दिन आठ दिन।
अच्छा, वहाँ पे कोई तकलीफ था आपको?
नहीं, अच्छा सब महसूस होता था।
तो आपको अपना पापा का याद आता था?
बहुत ज़्यादा था इसलिए।
और आज खुश हो?
बहुत खुश हूँ मेरे बाबा के, मेरे बाबा के पास हूँ इसलिए बहुत खुश हूँ।
अच्छा, मान लो मैं एक सवाल पूछ रहा हूँ, अगर मान लो अगर आपको कहा जाए कि आप अपने पापा के साथ रहना चाहते हो या मम्मी के साथ?
बाबा के साथ रहना चाहता हूँ क्योंकि मेरा बाबा मेरा हर ख्वाहिश पूरी करता है।
अच्छा,
और मेरे को घर पे सब प्यार करते हैं। मेरे को कोई ऐसा नहीं है कि मेरे को कोई प्यार करता नहीं है, सब घर मेरे को सब घर पे मेरे को प्यार करते हैं। इसीलिए मैं घर पे अहमदाबाद में रहता था, तब से मेरे को मेरे बाबा ने, मैं कभी इधर के कभी नहीं आया हूँ मैं। और मैं एक बार फर्स्ट बार आया हूँ। फर्स्ट बार आया मेरी माँ के घर, तो मेरी माँ के मेरी माँ ने मेरे को गुम कर दिया, इसीलिए मैं इधर हूँ।
आप अपने माँ से कितने साल बाद मिले?
बहुत साल हो गए, दस साल, दस साल।
याद है? याद है आपको? दस साल, मतलब दस साल पहले का आपको याद है जब आपने माँ को देखा था?
नहीं,
नहीं याद है। तो दोस्तों, ये बच्चा जो कह रहा है दस साल पहले जब इनका आयु करीबन छः महीने का था, एक साल भी का उम-, उनका उम्र नहीं था, उस समय इनका माता श्री ने इनको त्याग कर कहीं और चली गई और करीबन दस वर्षों से वो अपने पिताश्री के साथ रहते आए हैं। बेटा, आप पढ़ाई लिखाई करते हो?
हाँ,
कौन से क्लास में हो?
फाइव।
बड़ा होके क्या बनना चाहते हो?
मैं तो बड़ा होके एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ।
अच्छा, शाबाश। आशा करते हैं कि ये जो होनहार लड़का है इनका पिताजी काफ़ी इनको सपोर्ट करते हैं और भविष्य बनाने के लिए अपना एड़ी चोटी लगा दिए हैं और आशा करते हैं जैसा कि बेटा कह रहा है कि डॉक्टर बनेगा, निश्चित रूप से आप डॉक्टर बनोगे। हमारा आशीर्वाद है आपके साथ और इसी तरह मन लगा के पढ़ते रहना और आगे चल के कभी भी कोई समस्या हो तो आपके पिताजी हैं, हम हैं और आपके अंकल लोग हैं, ठीक है? Thank you. तो दोस्तों आज हमारे साथ दोनों पिता और बेटा दोनों एक साथ आज हमारे साथ मौजूद है और काफ़ी खुशी हो रहा है कि जो उनका एक काफ़ी दिनों से वो परेशान थे अपने बेटे से मिलने के लिए, आखिरकार उनका जो मकसद था, आखिर उनका जो इच्छा था, वो ऊपर वाले ने आज हकीकत कर दिया। आ, क्या कहना चाहेंगे राकेश जी?
नमस्कार दोस्तों। जी आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हमारा बच्चा दो गुम गुम होने के बाद में होम में रखने के बाद में आज हमको दो महीने के बाद में मिला। हमको आज बहुत बड़ी खुशी है। वो खुशी का हम इतनी खुशी है कि आप आपको कह भी नहीं सकते क्योंकि JAIGAON वासियों से हमको बहुत हेल्प मिली है, बहुत यानी कि बहुत लोग हेल्प करा है। JAIGAON थाने में से ऑफिसर लोग ने हेल्प करा है, मैडम लोग ने हेल्प करा है, भाइयों लोग ने हेल्प करा है। उनकी कृपा से हमारे पास में हमारा बच्चा है और JAIGAON वासियों ने, कई भाइयों लोग ने हमारी मदद करी है। इसके लिए हम आपको खूब खूब आभार मानते हैं और हम गुजरात जाने के लिए अभी हल कम रवाना हो गए। इसके लिए आपको खूब खूब धन्यवाद, खूब खूब आभार, नमस्कार।
और जैसा कि आपका बेटा कह रहा था बड़ा होके डॉक्टर बनना चाहता है, तो इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
वो बनना चाहता है हम उसको बनाएंगे, वो जब तक पढ़ना चाहता है हम उसको पढ़ाएंगे, उसकी ख्वाहिश भी पूरी करेंगे, उसकी ज़रूरियात भी पूरी करेंगे, वो जो चाहेंगे हम उसके करेंगे।
दोस्तों हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारे भाई अभिषेक जी, जिन्होंने इस परिवार को फिर से मिलाने में, पिता और बेटे को मिलाने में काफ़ी बड़ा योगदान है इनका। इनसे भी बात करना चाहेंगे। अभिषेक जी, हमारा चैनल में स्वागत है। आपने काफ़ी बड़ा इनिशिएटिव लिया इन दोनों को मिलाने के लिए, तो आपको कैसा लग रहा है ये बताइए।
नमस्ते। देखिए, हम चाहते थे ये आए दो महीना पहले, बहुत दुखी रहते थे, रोते रहते थे। हमने पूछा कि क्या है, तो इन्होंने बोला अपना ऐसे ऐसे है। तो हमने बोला कि इंसानियत तो है, मैं हमने बोला कि हमसे जो हो पाएगा मैं करूँगा। उसके बाद सभी लोग साथ दिए।
और यहाँ पे बाद में विजय सर को बुलाए, हम बोले कि कैसे हेल्प किया जाए, सभी आप लोगों को, पूरा जयगांववासी को कैसे पता चले। तो विजय सर को बुलाए बुलाए हम एक न्यूज़ करने के लिए और आप लोग सब लोग देखे। आप लोग के वजह से प्रेशर से ये मिला, एक ह्यूमैनिटी के कारण सब कुछ मिला। हमने कुछ नहीं किया, हमको ऊपर वाला ने भेजा इनके हेल्प करने के लिए। अभी देखिए, ये चीज़ बोलना चाहते आज ये बंदा अपने बाप, एक बाप अपना बेटा से मिल लिया। तो ऐसे ही हम जैसे छोटा सा स्टेप उठाए, विजय भैया ने जो स्टेप उठाए, हम लोगों का JAIGAON का नाम अच्छा हो, आप लोग भी सब लोग हेल्प कीजिए। जिसको भी हेल्प चाहिए, मदद चाहिए, जितना हो सकता है, जो भी तरीका से हो सकता है, प्लीज़ आप लोग भी हेल्प कीजिए ताकि हम लोगों का इंसानियत बचा रहे, भाईचारा बचा रहे। आज हमारा, सिर्फ हमारा मैंने नहीं किया, आप लोगों के वजह से हुआ है सब कुछ। जितना भी कुछ हुआ है आप लोग सभी के वजह से हुआ है, हमारे पूरा JAIGAON के वासी के वजह से हुआ है और चैनल के वजह से हुआ है। आप लोग जिस तरीके से चैनल को आप वायरल किए ये वीडियो को, आइंदा ऐसे ही करते रहिए, चैनल के साथ जुड़ते रहिए। यहाँ अच्छा काम हो रहा है JAIGAON MIRRORS के साथ। मैं भी आप लोगों से धन्यवाद बोलना चाहूँगा।
दोस्तों, हम अपने JAIGAON MIRRORS चैनल के तरफ से आप सभी जितने हमारे JAIGAON के दर्शक हैं, JAIGAON के निवासी हैं और जितने भी तमाम जो यहाँ के ऑफिसर्स हैं, चाहे JAIGAON पुलिस स्टेशन का ले लें, चाहे जो एनजीओ इसे केस के साथ काम कर रही थी, और समस्त हमारे JAIGAON वासी जो इनके दुख में साथ दिए हैं, उनको मदद पहुंचाए हैं, और हमारे जो चैनल के माध्यम से जो वीडियो हमने शेयर किया था, अपील किया था, उसको आपने शेयर किया है, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। इसी तरह हम इंसानियत को मदद करने के लिए आगे इसी तरह से आते रहेंगे और आशा करते हैं कि आप सभी जो दर्शक है इसी तरह से इस तरह के मुहिम में आप शामिल होते रहिएगा। और आपको राकेश जी और बेटा आपको आशा करते हैं आप सुरक्षित अपने घर वापस लौटेंगे, यही मनोकामना के साथ हम लोग आज अलविदा लेना चाहेंगे। हमारे चैनल के साथ इसी तरह जुड़ते रहिएगा। Keep watching JAIGAON MIRRORS।